नमस्ते दोस्तों, हम सभी को paratha खाना तो बहुत ही पसंद है। अगर वो paratha कोई healthy सब्ज़ी से बना है तो हम एक दो paratha एक्स्ट्रा ही खा लेते हैं। वैसे ही हम लोगों को लौकी के paratha खाना तो बहुत ही पसंद है, लेकिन हम लोगों के साथ लौकी के परांठे बनाते वक्त वही प्रॉब्लम होता है कि लौकी के परांठे के अंदर जो हम लौकी का स्टफिंग डालते हैं वो फट के निकल जाता है और ढंग से बन नहीं पाता है। तो दोस्तों, मैं जब लौकी के परांठे बनाती हूँ, मेरी लौकी के परांठे कभी फटती नहीं है। तो मैं इसमें कौन सी मैजिक जो है अप्लाई करती हूँ, वही मैं आप लोगों के सामने आज रिवील करने वाली हूँ। साथ ही साथ मेरी लौकी के परांठे होते हैं बहुत ही मलमल की तरह एकदम नरम और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही खुशबूदार। तो दोस्तों, आप लोग step बाय step देखते रहिए और अपने परांठे को भी एकदम परफेक्ट बनाइए। तो दोस्तों, recipe शुरू करने से पहले आप लोगों से ये निवेदन है कि पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और एक लाइक ज़रूर दे के जाइए। तो सबसे पहले हमने लिया है यहाँ पे एक लौकी। लौकी बहुत ही हमें ताज़ी देख के लेना है जिसमें बीज बहुत कम रहे। और लिया है हमने एक बड़ा साइज़ का प्याज और कुछ धनिया पत्ता और हरी मिर्ची और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। बस यही सब्जी हमें चाहिए होगा पराठे के लिए। सबसे पहले हम लौकी से छिलका उतार लेंगे और यहाँ पे हमने आधी लौकी को यूज़ करे हैं। उसके बाद हम लौकी को ग्रेट कर लेंगे। इससे आपका paratha जो है बहुत ही नरम होता है अगर ग्रेट करके लेते हैं तो। ग्रेट जब करेंगे, एक दो अगर बीज अगर दिखाई देता है तो आप हाथों की मदद से इसको हटा दे, जितना हो सके हटा दे, एक दो रह भी जाए तो इतना प्रॉब्लम की कुछ बात नहीं है। तो यहाँ पे भी मेरी लौकी में दो चार बीज निकल के आए हैं, इसको मैं हटा दे रही हूँ। उसके बाद हमें क्या करना है, थोड़ा सा नमक मिला लेना है लौकी के अंदर और अच्छे से सारे लौकी को मिला देना है नमक में और थोड़ी देर के लिए हमें इसको छोड़ देना है। और तब तक हम सब्जियों को काट लेंगे। जैसे कि हमने प्याज लिया है, प्याज को एकदम छोटे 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 टुकड़ों में आपको काट लेना है। एकदम ही जितना हो सके उतना ही आपको छोटा कर लेना है। आपके घर पे अगर चॉपर हो तो उससे भी कर सकते हैं, उससे भी बहुत बढ़िया बनता है। और हम काट लेंगे धनिया पत्ता को। धनिया पत्ता को भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। उसके बाद हम काट लेंगे हरी मिर्ची को और हम जो अदरक लिए थे वो थोड़ा सा हम ग्रेट करके ले लेंगे। ज़्यादा नहीं आपको यूज़ करना है, थोड़ा सा फ्लेवर के लिए आपको चाहिए। तो दोस्तों, यही सब सब्जी हमें चाहिए लौकी के परांठे के लिए। थोड़ी देर के लिए जो हम लौकी को थोड़ा सा नमक मिला के रख दिए थे, उससे थोड़ा सा पानी अभी निकल गया है। नमक इसलिए हमें मिलाना है कि लौकी के अंदर जो पानी है उससे ही paratha ज़्यादातर फट जाता है, तो इसीलिए हम थोड़ा सा नमक मिला दे दिए थे कि इससे पानी जो है एकदम निकल जाए। दोस्तों, अभी भी थोड़ी एक दो step बाकी है जिससे paratha एकदम परफेक्ट होता है लौकी का। तो आप बने रहिए मेरे साथ, आगे चलकर आपको देखने को मिलेगा और क्या दो एक दो स्टेप्स जो है। तो जो जो सब्जी हम काट के रखे थे, प्याज, हरी मिर्ची और जो खिसा हुआ हमने लिया था अदरक और धनिया पत्ता। अभी हम मिला रहे हैं इसमें मसाले। पहले हमने दिया है इसमें चाट मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और दिया है हमने अजवाइन, थोड़ा सा आमचूर पाउडर और दे रहे हैं इसमें कसूरी मेथी, जो इससे क्या होता है कि अच्छा खुशबू भी आता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से हाथ में थोड़ा सा आप जितना पाउडर हो सके करके दीजिएगा और आपको चाहिए लास्ट में थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। सभी चीज़ों को हमें मिला के अभी एक साइड पे थोड़ी देर के लिए भी रख देना है। अच्छे से आपको मिला लेना है और आप चाहे तो हाथों की मदद से इस तरह से मिला लें, क्योंकि चम्मच से इतनी अच्छे से सारे सब्ज़ी के अंदर मसाले नहीं जाता है। अभी एक साइड में हम आटा लगा लेंगे। अभी बारी है आप लोगों को ये बताने की कि आटे में आपको थोड़ा सा दही डालना है। मतलब ये लौकी के परांठे में जो आटा लगता है इसमें थोड़ा सा दही ज़रूर मिलाइएगा। इससे होता है कि परांठे एकदम मलमल के जैसा नरम होता है, खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और पहले वाला जो हम लौकी का पानी निकाल के रखे थे, मतलब नमक डाल के जो जिस जितना पानी निकला लौकी से, वो वाला पानी हम आटे में यूज़ कर रहे हैं। लौकी का पानी बहुत ही healthy होता है। जिन लोगों का high pressure का प्रॉब्लम वगैरह रहता है या फिर कोई सभी लोग इसे खा सकते हैं। गर्मी के दिन में लौकी तो बहुत ही अच्छा एक वेजिटेबल्स है। तो हम आटे को थोड़ा सा हार्ड लगाए हैं, ज़्यादा नरम नहीं किया है, थोड़ा सा हार्ड वाला ही लगाया है। पानी बहुत ही कम कम करके आपको डालना है। अभी जो हम कर रहे हैं, जो लौकी को हम मसाले मतलब अजवाइन वगैरह सब मिला के रख दिए थे, थोड़ा सा नमक मिलाए थे, उससे फिर से पानी जो है छोड़ दिया है लौकी ने। तो फिर से हम एक स्ट्रेनर की मदद से फिर से हम लौकी का पानी को निकाल लिए हैं। अभी बारी है वो चीज़ की जिससे आपका लौकी का परांठा बिल्कुल फटेगा नहीं, एकदम मैजिक की तरह ये काम कर देता है। इसमें हम मिला रहे हैं सत्तू। सत्तू आप लोगों को तो पता ही होगा, चने का सत्तू होता है, वो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और इस तरह से लौकी के परांठे में अगर मिला दिया ना सत्तू, तो आपका परांठा एकदम एक क्लास बनेगा। इतना टेस्ट होगा इस परांठे में, आपको क्या बताऊँ मैं। हर रोज़ आप बनाएँगे, ये मेरी मेरी गारंटी है। बस दोस्तों, हमारा स्टफिंग रेडी हो गया है। इस तरफ हमने लोइया काट रही हूँ और अभी स्टफिंग के लिए इस तरह से हमें गोल गोल करके बाकेट की तरह बना लेना है। एक एक करके मैं बना रही हूँ। आप जितना चाहे इसमें इसमें स्टफिंग डालें, मतलब जितना आप परांठे का साइज़ था, मतलब जितना लोई का साइज़ था, उसके डबल डाल दे, तब भी आपके परांठे बिल्कुल नहीं फटेंगे और खाने में ये इतना ही अच्छा लगेगा, क्या ही बताऊँ। और ज़्यादातर लोग देखती हूँ कि कच्चा आटा डाल देते, इससे होता है कि आटे का आटे का जो कच्चापन है ना, वो मुँह पे जाता है, अच्छा नहीं लगता है। लेकिन इस तरह से अगर सत्तू डालते हैं ना तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है।
अभी हम एक एक करके बेल रहे हैं परांठे को। देख ही सकते हैं बिल्कुल ये फट नहीं रहा है और बहुत ही अच्छे से गोल होके ये बेल रहा है। जिन लोगों के घर पे बच्चे लौकी नहीं खाता है, इस तरह से परांठे बना के खिला दीजिए। बच्चे को इतना पसंद आएगा कि हर रोज़ बोलेगा वही वाला paratha बनाओ मम्मी, आप देखना। और अभी मैं रिफ़ाइन ऑयल से पहले इसको सेंक लिया है वैसे ही, उसके बाद थोड़ा रिफ़ाइन ऑयल दे के मैं इसको सेंक रही हूँ। आप चाहे तो इसको बटर या फिर घी से भी सेंक सकते हैं। और जितना भी आप स्टफिंग डालें इसके अंदर ये बिल्कुल नहीं फटेगा, ये मेरी गारंटी है। जिस तरह से मैंने step बाय step किया है बिल्कुल उसी तरह से कीजिएगा तो बिल्कुल नहीं फटेगा आपके परांठे। एक एक करके सारे परांठों को मैं सेक रही हूँ और आप लोगों को मैं दिखा देती हूँ इक्वल होके चारों तरफ कैसे ये स्प्रेड हुआ है स्टफिंग। अभी हम इसका प्लेटिंग लगा रहे हैं। हम ये परांठे लंच के लिए बनाए हैं और इसको मैं सर्व कर रही हूँ दही और अचार के साथ। तो दोस्तों आप लोग भी ये परांठे बनाइए। अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं ज़रूर आंसर कर दूँगी। और ये परांठे बनाकर कैसा टेस्ट लगा मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना, ये जान के मुझे बहुत ही खुशी होगी। ये वीडियोस अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग पे।